Hello everyone, welcome you online class. Myself Neha Joshi, I am your maths teacher in Navjyoti Global School Pahadpani. Hope you all are fit and fine at home. तो बच्चों आज मैं आपको क्लास सिक्स की मैथ्स का चैप्टर नंबर ट्वेल्थ पढ़ाने जा रही हूँ, जिस चैप्टर का नाम है हमारा रेशियो एंड प्रोपोर्शन। ठीक है, रेशियो का मतलब होता है अनुपात और प्रोपोर्शन का मतलब होता है समानुपात। तो ठीक है, अब इस चैप्टर में हम रेशियो के बारे में पढ़ेंगे। आपने बहुत बार सुना होगा, जैसे हम कहते हैं फाइव रेशियो थ्री, तो ये देखो ये जो दो डॉट मैं इस तरह लगा रही हूँ, ये हमारा क्या डिफाइन करता है, रेशियो डिफाइन करता है। ये हमें क्या बताता है, रेशियो। तो अब हम इसके कुछ एक्सरसाइज के क्वेश्चन करते हैं, जिससे आपको और आसानी पड़ेगी कि हम रेशियो किस तरह निकालते हैं। तो सबसे पहले इसकी एक्सरसाइज पे आते हैं ट्वेल्व पॉइंट वन। तो देखो पहला क्वेश्चन है एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट वन का, there are twenty girls and fifteen boys in a class. ठीक है, क्लास में कितने बच्चे हैं, ट्वेंटी गर्ल्स और fifteen boys. What is the ratio of number of girls to the number of boys. तो कह रहा है ये कि गर्ल्स का रेशियो बॉयज के मुताबिक कितना है, गर्ल्स का रेशियो बॉयज के मुताबिक। तो गर्ल्स का रेशियो ट्वेंटी बॉयज के मुताबिक मतलब ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन कर देंगे। यहाँ पे आपको डिवाइड नहीं करना है, अभी मैं बताती हूँ आपको। तो हम इसे मुताबिक में मतलब गर्ल्स का हमें पहले बताना है, बॉयज़ से तुलना कर रहे हैं, तो ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन। तो अब जो ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन है, पहले इसको सिंपलेस्ट फॉर्म लिखो। तो इसको अगर आप सिंपलेस्ट करोगे तो किससे डिवाइड हो रहा है, थ्री, थ्री से नहीं, फाइव से। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये कितना आ रहा है, फोर अपॉन थ्री। अब इस फोर अपॉन थ्री को आप लिखोगे फोर रेशियो थ्री, जो डिनोमिनेटर है वो ऊपर पे आ जाएगा और न्यूमिनेटर पहले और डिनोमिनेटर बाद में और बीच में रेशियो। तो हमारा क्या आ गया, फोर रेशियो थ्री। तो इस तरह हम इन्हें सॉल्व करते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन है, what is the ratio of number of girls to the total number of student. अब हमसे ये कह रहा है रेशियो बताओ गर्ल्स का कि total number of student, total के लिए फिफ्टीन और ट्वेंटी को जोड़ो कितना आएगा, थर्टी फाइव। अब गर्ल्स का रेशियो बताना है तो ट्वेंटी अपॉन थर्टी फाइव। अब इसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या हो गया, और टू फोर जा ट्वेंटी, टू सेवन जा थर्टी फाइव, तो क्या आ गया आंसर, फोर रेशियो सेवन। तो इस तरह ये रेशियो वाले क्वेश्चन आपने सॉल्व करने। अब इसी तरह देखो second question, out of thirty student in a class six like football, twelve like cricket and remaining like tennis. Class में थर्टी बच्चे हैं, थर्टी में से सिक्स को फुटबॉल पसंद है, ट्वेल्व को टेनिस, सॉरी ट्वेल्व को क्रिकेट। अब बचे कितने, ट्वेल्व और सिक्स को जोड़ो कितना आता है, एटीन। थर्टी में से एटीन घटाओ कितना आया? ट्वेल्व। तो कितने बचे बच्चे? ट्वेल्व। तो जो ट्वेल्व बचे वो क्या खेलते हैं? टेनिस। तो इस तरह आप देख सकते हो, football F equals to six, cricket equals to twelve और टेनिस इक्वल्स टू ट्वेल्व। अब नम रेशियो बताना है number of student like football to the number of student like tennis. Football और टेनिस का रेशियो बताना है। तो फुटबॉल का रेशियो कितने, फुटबॉल का कितने हैं नंबर? सिक्स और टेनिस कितना है? ट्वेल्व। अब सिक्स और ट्वेल्व का सिंपलेस्ट टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा ट्वेल्व, तो कितना आ गया? थ्री रेशियो फोर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है number of student like cricket to total number of student. हमें क्रिकेट का बताना है किससे? टोटल स्टूडेंट से। तो क्रिकेट कितने खेलते हैं? ट्वेल्व, टोटल थर्टी। तो कितना आ गया आंसर? टू अपॉन फाइव, तो टू रेशियो फाइव। तो इस तरह आपको इनमें रेशियो बताना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड भी इसका ऐसे ही आप करेंगे, फोर्थ भी सेम इसी तरह करेंगे, ठीक है। अब है हमारे इनकी फिलअप। तो यहाँ पे देख सकते हो आप fifteen upon eighteen equals to क्या आएगा। तो देखो फिफ्टीन को अगर फिफ्टीन और एटीन को अगर हम सिंपलेस्ट करें, थ्री से फिफ्टीन भी कटता है और एटीन भी, तो एटीन अगर थ्री से आप काटो तो थ्री से कितना कटता है? सिक्स जा, थ्री सिक्स जा एटीन, तो फाइव थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव अपॉन सिक्स। अब देखो टेन अपॉन नीचे पे हमें नहीं दिया है, अब फाइव अपॉन सिक्स तो बन गया। अब फाइव को किससे इंटू करें कि टेन आए? टू से, तो सिक्स को भी किससे कर दो? टू से, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब देखो ट्वेल्व के यहाँ नीचे थर्टी या टेन का ऊपर खाली, अब थर्टी किस तरह आया होगा? ट्वेल्व को किससे क्या करा होगा इसने? तो ट्वेल्व को अगर हम फाइव से इंटू कर दे, फाइव ट्वेल्व जा, सॉरी ट्वेल्व को फाइव से इंटू नहीं करोगे, यहाँ पे क्या आया हमारा? ट्वेल्व। तो अब आप ट्वेल्व के लिए यहाँ पे हमारा क्या आएगा, ट्वेल्व को आप तो यहाँ पे आपका आएगा ट्वेंटी फाइव। अब नेक्स्ट है find the ratio of the following. आपको eighty one to one hundred eight का रेशियो निकालना है। तो इसे हम किस तरह लिखेंगे, हम लिखेंगे eighty one upon one hundred eight. तो अब इसका लोवेस्ट फॉर्म करो तो लोवेस्ट आएगा हमारा थ्री अपॉन फोर, तो रेशियो क्या आ जाएगा थ्री रेशियो फोर। इसी तरह ninety eight to sixty three, तो मतलब ninety eight to sixty three, तो नाइन्टी एट ऊपर सिक्सटी थ्री नीचे।
तो इसी तरह आप 33 किलोमीटर टू 121 तो 33 अपॉन 121 इसको सिंपलेस्ट फॉर्म करो, सिंपलेस्ट आएगा इसका थ्री अपॉन इलेवन तो क्या हो जाएगा थ्री रेशियो इलेवन। तो इस तरह आप इन सब में रेशियो निकालेंगे। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में हमें मिनट और आवर में दिए, तो सबसे पहले आप इस आवर को भी मिनट में कन्वर्ट करोगे। अब 1.5 को क्या मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, 60 से मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा 30। अब इस 30 और इस 30 का रेशियो निकालना, ठीक है। तो फिर आप क्या करोगे, 30 और सॉरी आपका आएगा यहाँ पे 90, आप इसे इंटू करोगे तो कितना आएगा 90। तो 90 इस 30 और इस 90 का क्या करो, रेशियो निकालो, तो 30 अपॉन 90, जीरो से जीरो, थ्री से थ्री जा, तो वन अपॉन थ्री, तो इसका कितना आएगा answer one upon three ratio. इसी तरह आप यहाँ पे मीटर को 1.5 मीटर को किसमें कन्वर्ट करो, सेंटीमीटर में, तो 1.5 को आप 100 से मल्टीप्लाई करो, फिर उसका 40 के साथ रेशियो। इसी तरह 55 पैसे टू रुपी वन, अब रुपी वन को पैसे में कन्वर्ट करो, तो, तो आपका रुपी वन को अगर आप पैसे में कन्वर्ट करते हो तो वन रुपीज़ बराबर कितना होता है, हंड्रेड पैसा। तो इस तरह 55 पैसा टू हंड्रेड पैसा, तो आप 55 और 100 का रेशियो निकाल सकते हैं। इसी तरह यहाँ मिलीलीटर है, यहाँ लीटर है, या तो लीटर को मिलीलीटर में कर दो या फिर मिलीलीटर को लीटर में। तो इस तरह आप इनमें से इसे कर, चलो लीटर को हम मिलीलीटर में कर देते तो कितना आएगा 2000, तो 500 अपॉन 2000। तो हमें इनको पहले सेम करना होता है, सेम इनकी वो होनी चाहिए, यूनिट होनी चाहिए, ठीक है। जैसे ऊपर हमारी सेम यूनिट थी तो नीचे भी आपको सेम यूनिट करके ही इनको क्या करोगे, सॉल्व करोगे। अब है question number eight, in a year Seema earns, एक साल में सीमा इतना कमाती है एक लाख पचास हजार और पचास हजार वो सेव करती है। तो हमें रेशियो बताना है money that Seema earns to the money she saves. तो हमें किस तरह जो मनी वो कमाती है उससे वो कितना बचाती है।
मनी दैट, तो यहाँ पे आपको पहले money that Seema earns to the money she saves. तो सीमा अर्न्स कमाती कितना है? एक लाख पचास हजार और माइनस कर दो फिफ्टी थाउजेंड, तो इसकी सीमा की आपका क्या आ जाएगा? सबसे पहले आपको हमारे फर्स्ट क्वेश्चन में क्या करना है, रेशियो निकालना है। तो मन कितना कमाती हो? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और सी सेव्स कितना बचाती है? फिफ्टी। तो इस तरह आपका ये रेशियो निकल जाएगा। इसमें आप वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड को ऊपर रखो क्योंकि मनी दैट सीमा अर्न्स कह रहा, उसके बाद सी सेव्स का कह रहा, तो उसके बाद फिफ्टी। तो इस तरह आप यहाँ पर से रेशियो निकाल सकते हो। नेक्स्ट है money that she save to the money she spend. अब वो पैसे कितने खर्च करती है, तो इसमें से इसको घटाओ, कितना आया? एक लाख आया। तो अब वो बचाती कितना है? पचास हजार। तो पचास हजार बट्टे एक लाख अपॉन एक लाख, तो इस तरह आपका यहाँ पर रेशियो निकल जाएगा। तो कितना निकलेगा रेशियो? वन रेशियो टू। तो इस तरह आपका ए का रेशियो निकलेगा हमारा थ्री रेशियो वन और इसका रेशियो निकलेगा वन रेशियो टू। तो नेक्स्ट है ninth, there are one hundred two teachers in a school. एक स्कूल में कितने टीचर हैं? One hundred two. In a school of three three thousand three hundred students, find the ratio of the number of teachers to the number of student. और बच्चे कितने? थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो हमें रेशियो किसका निकालना है? टीचर्स। तो हमें रेशियो निकालना है टीचर्स का। Find the ratio of number of teachers to the number of student. तो हम इसे किस तरह निकालेंगे? तो आप क्या करोगे, नंबर ऑफ टीचर्स ऊपर आएगा और नंबर ऑफ स्टूडेंट नीचे आएगा। तो अब अगर ये एक लोवेस्ट फॉर्म इनका क्या हो रहा है, इसको सिंप्लीफाई करके आपका जो आंसर आएगा वो रेशियो की उसमें लिख दीजिए। इसी तरह in a college out of four thousand three hundred twenty student, कितने बच्चे हैं? फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, और उनमें से गर्ल्स कितनी है? टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो बॉयज़ कैसे निकालोगे? इससे इसको माइनस कर दो तो क्या पता चल जाएगा बॉयज़। तो बॉयज़ कितने हैं? ट्वेंटी ट्वेंटी, माइनस करके देखो ट्वेंटी ट्वेंटी आएगा इसका आंसर। अब हमें number of girls to the total number of student, तो ये रेशियो क्या आ जाएगा? Number of girls two upon four three two zero. तो ये इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करो तो आपका आंसर आएगा one upon fifteen two hundred sixteen. तो इसे रेशियो के रूप में one upon fifteen ratio two hundred sixteen. तो इसी तरह number of boys to the number of girls, अब बॉयज कितने थे? ट्वेंटी ट्वेंटी To the number of girls two three double zero. तो इसे सिंप्लीफाई करो, आपका आएगा वन हंड्रेड वन और वन हंड्रेड फिफ्टीन। इसे रेशियो के रूप में लिख लो। इसी तरह number of boys to the total number of student, ठीक है। तो इसी को आपको इस तरह इनको आपको रेशियो निकालना है। तो रेशियो निकालने के लिए आपको न्यूमिरेटर में हमेशा न्यूमिरेटर में जब क्वेश्चन में जिस अकॉर्डिंग क्वेश्चन में पूछा जाएगा उसी अकॉर्डिंग आप न्यूमिरेटर में वैल्यू रखेंगे और जो डिनोमिनेटर में वैल्यू होगी वो डिनोमिनेटर। और जब रेशियो करते हैं तो न्यूमिरेटर रेशियो डिनोमिनेटर होता है, ठीक है। कभी भी डिनोमिनेटर रेशियो न्यूमिरेटर मत कर देना, पहले न्यूमिरेटर लिखना उसी के बाद आप रेशियो लगा के डिनोमिनेटर लिखना। तो ऐसे ही इसके कुछ और क्वेश्चंस हैं, ये भी आप इजी सॉल्व कर सकते हो। जैसे इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो, cost of a दर्जन pens in one rupees one eighty and cost of a eight ball pen is fifty sixty. तो एक दर्जन पेन की रुपीज़ कॉस्ट कितनी है, वन एट्टी, ठीक है, और एट बॉल पेन की कॉस्ट क्या है, फिफ्टी सिक्स। तो find the ratio of the cost of pen and the cost of ball pen. तो हमें रेशियो निकालना है पेन का और बॉल पेन का, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो एक पेन का मूल्य निकालेंगे। सबसे पहले हमें एक पेन का मूल्य निकालना है, हमें पता करनी है कि एक पेन के कॉस्ट कितना है। तो जब हमारा ये वर्ड जिसमें दर्जन है इसमें कितनी पेन आती है, बारह। तो बारह कितने बारह पेन कितने की खरीदी, वन एट्टी की। तो एक पेन कितने की खरीदी होगी, वन एट्टी डिवाइडेड ट्वेल्व, तो कितना आ गया, फिफ्टीन। तो एक पेन कितने की खरीदी, फिफ्टीन की। इसी तरह एक बॉल पेन कितने की खरीदी होगी, फिफ्टी सिक्स अपॉन एट, तो कितने की खरीदी, सेवन की। तो एक जो हमारी पेन है, सिंपल वाली पेन है, वो खरीदी, एक पेन खरीदी पंद्रह रुपए की, ठीक है, तभी तो बारह पेनों का वन एट्टी हुआ। और यहाँ एक बॉल पेन खरीदी कितने की, सेवन की। तो हमें कॉस्ट ऑफ पेन, तो cost of pen fifteen to the cost of ball pen upon seven, तो कितना आ गया, फिफ्टीन रेशियो सेवन। तो इस तरह आप इसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, present age of father is forty two years, forty two, and that his son is fourteen years और son fourteen years. Present age of father to the present of his son, तो फोर्टी टू अपॉन फोर्टीन, इसको लोएस्ट फॉर्म करो, आंसर आ जाएगा। Age of father to the age of son when son was twelve year old. तो अब ये कह रहा है पिता की आयु का पुत्र की आयु से जब पुत्र बारह वर्ष का था, तो अब हम इसे कैसे निकालेंगे, तो हम क्या करेंगे, forty two minus फोर्टी टू माइनस जब पुत्र बारह वर्ष का था तो बारह में दो कम है, ठीक है, चौ, बारह में दो कम है तो टू से माइ फोर्टी टू में से टू घटा दो तो पुत्र पापा कितने का होगा, फोर्टी, पापा की एज कितनी हुई, फोर्टी एज हुई, ठीक है। तो फोर्टी उस वक्त पापा की है, ट्वेल्व सन की, तो कितना आ जाएगा, फोर्टी रेशियो ट्वेल्व। इसको आप सिंपलेस्ट करके भी लिख सकते हैं, तो फोर्टी और ट्वेल्व को सिंपलेस्ट करके भी आपका आंसर आ जाएगा, तो वो आएगा टेन रेशियो थ्री। तो इसी तरह age of father after ten years, दस साल बाद, तो दस साल बाद फोर्टी प्लस टेन कर दो, कितना हो गया, फिफ्टी टू। और बेटा दस साल बाद तो कितना, फोर्टी प्लस टेन तो कितना हो गया, थर्टी फोर। तो fifty two upon thirty four, तो इसका अगर आप सिंपलेस्ट करो तो कितना आएगा, थ्री रेशियो सिक्स या थ्री अपॉन सिक्स। तो इसी तरह age of father to the age of son when father was thirty year old. तो अब हमें बतानी है तीस, जब पापा थर्टी साल के थे, ठीक है, तब की हमें एज बतानी है। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसके लिए करेंगे तो हमें बारह साल पहले जाना पड़ेगा, क्योंकि जब थर्टी साल के थे तो बारह साल, जब बारह साल पहले होंगे उस टाइम पे वो थर्टी के होंगे, ठीक है। तो आप क्या करोगे, फोर्टीन माइनस ट्वेल्व कितना आ गया हमारा, टू। तो जब पापा की थर्टी एज थी तो लड़के की कितनी थी उस वक्त, टू। तो इसका रेशियो क्या आ जाएगा, थर्टी अपॉन टू। तो थर्टी अपॉन टू को आप लोवेस्ट या सिंपलेस्ट फॉर्म निकालो, fifteen upon one, fifteen ratio one. तो इस तरह हम रेशियो को सॉल्व करते हैं। अब है हमारा प्रोपोर्शन। अब प्रोपोर्शन में क्या करते हैं, समानुपात में क्या करते हैं, तो इसके एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि प्रोपोर्शन में किस तरह सॉल्व करते हैं। तो देखो, define if the following are in proportion. हमें कुछ नंबर्स दिए हैं, हमें बताने कि प्रोपोर्शन है या नहीं है। तो पहला है हमारा फिफ्टीन और फोर्टी फाइव। तो देखो फिफ्टीन और फोर्टी फाइव, अगर आप करो fifteen comma forty five, forty comma one twenty, तो फिफ्टीन और फोर्टी फाइव ले लेते हैं, ठीक। तो फिफ्टीन और फोर्टी फाइव सॉल्व होके क्या आ रहा, वन अपॉन थ्री, ठीक। अब फोर्टी और वन ट्वेंटी है, अब फोर्टी और वन ट्वेंटी को सॉल्व करो, फोर्टी अपॉन वन ट्वेंटी, ये भी कितना आ रहा है, वन अपॉन थ्री। अब तो हमारा फिफ्टीन अपॉन फोर्टी फाइव भी वन अपॉन थ्री आ रहा और फिफ्टीन रेशियो फोर्टी फाइव हमारा वन अपॉन थ्री है और forty ratio one upon twenty ये भी बराबर है। तो ये दोनों आपस में बराबर आ रहे हैं, इनके रेशियो बराबर आ रहे हैं तो ये क्या है हमारा एक प्रोपोर्शन है। इसी तरह आप इसे चेक तो जैसे three thirty three upon one twenty one का अगर हम लोवेस्ट फॉर्म निकाल रहे हैं तो आ रहा हमारा थ्री अपॉन इलेवन। और अगर आप नाइन अपॉन नाइन्टी सिक्स का लोवेस्ट निकाल रहे हो तो आ रहा है थ्री अपॉन थर्टी टू। तो क्या ये नंबर इस नंबर के प्रोपोर्शन है, ये इक्वल आ रहे हैं? नहीं आ रहे हैं। तो ये हमारा प्रोपोर्शन नहीं है। तो इस तरह आपको पता चलता है अगर हम दो नंबर का रेशियो निकाल रहे हैं, ठीक है, जैसे दो नंबर है टू और फोर, टू और फोर का रेशियो क्या है? वन अपॉन टू। इसी तरह थ्री और सिक्स, थ्री और सिक्स का रेशियो क्या है? वन अपॉन टू। तो इस तरह दो नंबरों का रेशियो अगर आपस में इक्वल आ रहा है तो उससे वहाँ पे हमारा क्या हो रहा है? प्रोपोर्शन हो रहा है। तो इसी तरह आपको यहाँ पे देखो राइट ट्रू और फॉल्स हमें यहाँ पे चेक करके बताना है कि ये आपस में हो रहे या नहीं हो रहे। तो आप देखो क्या करोगे, सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फोर करो, कितना आ रहा है? टू अपॉन थ्री। और ट्वेंटी अपॉन थर्टी करो, कितना आ रहा है? टू अपॉन थ्री। तो ये क्या है हमारा? सही है, ये स्टेटमेंट सही है, प्रोपोर्शन है। तो इस तरह सिक्सटीन रेशियो ट्वेंटी फोर, फिर ये दो जो डॉट होते हैं ये हमारे प्रोपोर्शन के डॉट हैं, ट्वेंटी रेशियो थर्टी। तो इस तरह इसे लिखते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा, इसी तरह आप इसके और क्वेश्चन भी कर सकते हैं, डी ई एफ चेक करने हैं आपने, ठीक है। नेक्स्ट है are the following statement true, forty percent ratio two hundred percent, rupees fifteen ratio rupees seventy five. तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो आप चेक करो, forty five upon two hundred करो, तो अगर आप forty five upon two hundred कर रहे हो और फिफ्टीन अपॉन सेवेंटी फाइव करो, अगर यहाँ दोनों वैल्यू आपस में इक्वल आ रही है तो ये हमारा सही है। तो आपको इसी तरह इन सब में चेक करना है। तो जैसे आप सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टीन करो और फाइव अपॉन टेन करो तो ये आपस में आपके सही आ रहे हैं। तो आप जैसे सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टीन आपका आएगा, अगर आप इसे भी सेवन फिफ्टी कर दो, इसे भी वन फिफ्टी कर दो, तो ये आ रहा हमारा वन अपॉन टू। और फाइव अपॉन टेन क्या आ रहा है? वन अपॉन टू, क्योंकि जैसे फाइव अपॉन टेन लिखोगे तो वन अपॉन टू, तो one upon two, one upon two. तो ये भी हमारा क्या है? ट्रू है, ये भी ट्रू है। तो इसी तरह आप इसके थर्ड भी चेक करो तो ये भी आपका ट्रू आएगा, ये भी ट्रू आएगा। और फोर्थ वाला एक बार आप चेक करके ध्यान से देखिए, क्योंकि फोर्टी फाइव अपॉन सिक्सटी अलग आता है और ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन ऐसे ही रहता है। तो फोर्टी फाइव अपॉन सिक्सटी तो हमारा आ रहा फोर अपॉन फाइव, पर ये ट्वेल्व फिफ्टीन नहीं हो रहा, तो ये हमारा क्या है? नहीं है ट्रू, ये स्टेटमेंट गलत है।
तो इसी तरह फोर्थ क्वेश्चन में आपको इनके बीच अगर ये रेशियो हमारे इक्वल आ रहा है, इधर का रेशियो इधर का रेशियो, तो आपको प्रपोर्शन लगाना है। तो आपको इनको सॉल्व करके बताइए कि ये क्या हमारे अनुपात हमारे समान रेशियो हमारे प्रपोर्शन बना रहे हैं या फिर नहीं बना रहे। तो आपको ध्यान देने वाली चीज़ें ये हैं कि प्रपोर्शन में आपके ये चार डॉट लगते हैं, ठीक है, इस तरह। और प्रपोर्शन में क्या होता है, आपका किसी दो नंबर का रेशियो जो दूसरे नंबर के रेशियो हैं, अगर हमारे रेशियो आपस में इक्वल आ रहे हैं तो वहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, प्रपोर्शन लगता है। अब आता है हमारा यूनिटरी मेथड। तो ये यूनिटरी मेथड होती क्या है, the method in which first we find the value of one unit then the value of required number of unit as unitary method. तो ये एक मेथड होती है जिसमें हम एक यूनिट की वैल्यू निकालते हैं जो हमें नंबर ऑफ यूनिट दिए होती हैं उससे, तो इसी को हम यूनिटरी मेथड कहते हैं। तो देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। तो देखो exercise 12.3, if the cost of 7 metre cloth is rupees 1470, find the cost of 5 metre of cloth. तो हमसे ये कह रहा है कि अगर 7 मीटर कपड़े का मूल्य 1470 है तो 5 मीटर कपड़े का मूल्य क्या होगा। तो सबसे पहले तो आपको 1 मीटर कपड़े का मूल्य निकालो। तो 1 मीटर का कैसे निकलेगा, 1470 से 7 को, 7 से इस नंबर को डिवाइड करो तो जो आंसर आएगा, जो मी-, 1 मीटर का मूल्य आएगा उसे 5 से इंटू कर दो तो आपका आंसर इजली आ जाएगा। इसी तरह है एकता अर्न्स, एकता कमाती है थ्री, थ्री थाउजेंड दस दिन में। तो एकता 10 दिन में कितने कमा रही है, 3000। How much will she earn in 30 days, तो 30 दिन में कितने कमाएगी। तो सबसे पहले तो एक दिन का निकालो, तो एक दिन का कैसे निकालेंगे, 3000 अपॉन 10। अब 3000 अपॉन 10 कर दिया तो एक दिन का कितना आ गया, 30 रुपीज़। तो एक दिन में वो 30 कमा रही है तो 30 दिन में वो कितने कमाएगी, 30 इंटू 30 कर दो तो कितना आएगा, थ्री थ्री जा नाइन, सॉरी यहाँ पे आपका 300 आएगा, 3000 अपॉन 10 था ना, तो 0 से 0 तो 300, तो 300 इंटू क्या कर देंगे, एक दिन में वो कितने रुपए कमा रही है, 300, तो 30 दिन में वो कितने कमाएगी, 300 इंटू 30, तो कितने कमाएगी, 9000 रुपीज़। तो इस तरह सबसे पहले आपको एक, एक की क्वांटिटी, एक यूनिट निकालना पड़ता है, ठीक है। जैसे राम है, राम ने टेन पेन खरीदी कितने की? सौ रुपये की। अब आपसे कह रहा है कि वो पचास पेन कितने की खरीदेगा? तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए एक पेन कितने की खरीदी, तो एक पेन के लिए क्या करेंगे? हंड्रेड अपॉन टेन। तो एक पेन कितने की खरीदी उसने? दस रुपए की। तो पचास पेन कितने की खरीदेगा? पचास इंटू टेन कर दो, फाइव हंड्रेड की। तो इस तरह हम यहाँ पे यूनिटरी मेथड का यूज़ करते हैं। ये सारे क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, आप इनकी खुद प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे देखो, कॉस्ट ऑफ फोर दर्जन बनाना इज रुपीज़ वन एट्टी। चार दर्जन बनाना उसने एक सौ वन एट्टी रुपीज़ के लिए, तो नब्बे रुपये में वो कितने बनाना खरीद सकता है? तो एक दर्जन में कितने बनाना होते हैं? बारह। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। तो एक दर्जन में कितने बनाना होते हैं? ट्वेल्व। या फिर आप कर सकते हैं वन एट्टी अपॉन फोर। तो वन एट्टी अपॉन अगर आप फोर करें तो आपका रेशियो कितना आ रहा है? फोर, सॉरी फोर टू टू जा four two nine, ninety upon two. ठीक है, तो नाइन्टी अपॉन टू आ रहा, तो हमें कितने का निकालना है? रुपीज नाइन्टी का। तो टू फोर जा एट, टू फाइव जा, या आप सबसे इजी कर सकते हैं। अगर वो चार दर्जन वन एट्टी का खरीद रहा है तो नाइन्टी में कितने दर्जन खरीदेगा? दो दर्जन। ठीक है, इसी तरह the weight of seventy two books, seventy two books का वेट कितना है? नाइन किलोग्राम। तो what is the weight of forty such books? तो इसके लिए देखो सेवेंटी टू का बुक्स का वेट कितना है? सेवेंटी टू बुक्स का वेट है हमारा नाइन किलोग्राम। तो वन बुक का वेट कितना होगा? नाइन अपॉन सेवेंटी टू। तो कितना आ रहा? वन अपॉन एट। तो हमें फोर्टी बुक्स का निकालना है। तो ये हमसे क्या कह रहे हैं? हाँ, weight of such a forty books. तो फोर्टी बुक्स का वेट हो गया हमारा फाइव किलोग्राम, क्योंकि one upon eight into five. तो इस तरह आपका फोर्टी बुक्स का वेट कितना आ गया? फाइव। कौन सी ट्रिक लगाई हमने, क्या करा देखो, नाइन सेवेंटी सेवेंटी टू कितनी नाइन का है तो एक का नाइन अपॉन सेवेंटी टू, तो यहाँ से हमारा कितना आया आंसर? वन अपॉन एट। अब हमें फोर्टी का निकालना है, तो फोर्टी का निकालना है तो forty one upon eight into forty हो जाएगा। तो इस तरह यही होता है हमारा यूनिटरी।
तो जैसे यहाँ पे है आपका Raju purchase ten pen of rupees one fifty और Manish buy seven pen of rupees eight four eighty four. Can you say who get pen cheap? तो कौन, किसने कम पेन, कम में पेन खरीदी? तो दस एक पेन, दस पेन वो कितने की खरीदता है? एक सौ पचास की राजू। तो एक पेन कितने की खरीदेगा? एक सौ पचास बट्टे दस। तो एक पेन कितने की खरीदी राजू ने? पंद्रह रुपए की। इसी तरह मनीष ने एक पेन कितने की खरीदी? एट्टी फोर को सेवन से डिवाइड करो, कितना आया? बारह। तो राजू ने पंद्रह रुपए की खरीदी, मनीष ने बारह रुपए की खरीदी। तो किसने सबसे सस्ती पेन खरीदी? मनीष ने बारह रुपए की। इसी तरह Anish made forty two run in six over. तो सिक्स ओवर में कितने रन बना रहा? Forty two. Anoop made sixty three run. Anoop कितने बना रहा? सिक्सटी थ्री रन। कितने ओवर में? सेवन में। Who made more run? तो सबसे पहले हम एक ओवर का निकालेंगे। तो एक ओवर के लिए अगर हम अनीश का निकालते हैं, अनीश एक ओवर में कितने बनाता है? फोर्टी टू अपॉन सिक्स। तो कितने बना रहे हैं वो? सेवन रन। इसी तरह अनूप कितने बनाता है? सिक्सटी थ्री अपॉन सेवन। तो कितना हो गया? नाइन। तो एक सेवन रन बना रहा है, एक नाइन। तो किसने ज़्यादा बनाए? अनूप ने। अनूप ने, क्योंकि नाइन रन ज़्यादा बना रहा। तो इसी तरह हमने इस चैप्टर में रेशियो, प्रोपोर्शन और यूनिटरी मेथड के बारे में सीखा।